Hello my dear student, कैसे आप लोग उम्मीद करते हैं आप सब बढ़िया होगे, खुस होगे पढ़ाई आप सब एकी बढ़िया चल लए होगी एक बार कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा पढ़ाई आपकी कैसी चल लए कापी सारे बच्चे मुझे कमेंट कर रहे थे, लाइफ क्लास में भी बच्चे पूछते हैं सर साइन्स की क्लास कब से स्टार्ट होगी हमें साइन्स की क्लास करवा दीजी तो फाइनली अब आपकी साइन्स की क्लास कंटिनी होने वाली है ठीक है तो उससे पहले मैं आपको साइंस का जो न्यू सिलिवर से 2024 के लिए है जो वोर्ड एक्जाम 2024 होगा उसके लिए आपका जो न्यू सिलिवर्स लॉंच हुआ है उसके बारे मैं आपको बता देता हूँ कुछ इसमें से चेप्टर हट गए है यानि कि जो आपकी पुरानी NCID वाली बुक जो कि अभी मेरे सामने ये रखी हुई है इसमें से जो जो चेप्टर हट गए है नई वाली बुक में पो मैं आपको दिखा देता हूँ वो चेप्टर आपको नहीं पढ़ने सबसे पहले मैं आपको बता दूँ यहां से आपका chemistry वाला अध्याए 5 यानि कि तत्वों का आवर्त वर्गी करण ये चेप्टर आपका हट चुका है अब इसको आपको नहीं पढ़ना इसके बाद आप आएंगे वायलोजी में चेप्टर नंबर जो 9 है आपका पुरानी बुक में जिसमें लिगा है अनुवानसिक्ता एवं जेव विकास तो सिर्फ इसमें आपको अनुवानसिक्ता पढ़ना है जेव विकास आपको नहीं पढ़ना ठीक है इसके बाद आप आएंगे नीचे ये सारे चेप्टर आपको पढ़ना है प्रिकास का प्रावर्थन अबवर्थन मानवनित, रंग ब्रंगा सर्का संसार ये सब पढ़ना है आपको विद्द। पढ़ना है विद्द। धरा के चुम्दी की प्रभावा आपको पढ़ना है उर्जा की स्रोत ये आपको नहीं पढ़ना ये अब हट गया है उसके बाद प्राकृतिक संसादनों का सम पोसित प्रवंदन ये भी आपका हड़ चुका है ये भी आपको नहीं पढ़ना यहां से आपका ये वाला चेप्टर आपको नहीं पढ़ना ये आपकी पुरानी NCRD बुक अगर आपके पास है तो भी आप इसमें से पढ़ सकते हैं और जो चीज मैंने आपको वता दी वो चीज आप छोड़ देना वाकी आप चीजें पढ़ सकते हैं ठीक है मैं आपको एक बाद नई बुक भी यहां पर दिखा देता हूं नई जो बुक आई है उसमें आपका क्या पैटर्न रहेगा I think कोईशिस करता हूं कि आपको मुबा परतवार की करने यह चेप्टरा आपका ढ़ चुका है ठीक है और यहां पर पांचवी की जगया आपका सीधर आगया जैव प्रिक्रम जो की पुरानी वाली बुक में था आपका छट बात याए यहां आफिसके बाद आप यहांपर आज आइटाइ नो था पुरानी वाली प्रकास का प्रावर्तन, अबवर्तन, फिर मानवनेत, रंगब्रंगासर का संसार, फिर विद्दुद, विद्दुद धरा के चुम्बी की प्रभाव पढ़ना है आपको, हमारा परियावरन पढ़ना है नई वाली बुक में, ठीक है, और पुरानी बुक में देखेंगे आप तो क्या-क्या इसमें से हट गया है, देखिएगा, एक बार और मैं आपको थोड़ा पास करके दिखा देता हूँ, I think आप देख पा रहे होंगे, यहां से आपका ये वाला चेप्टर हट गया, प्राकृत संसादनों का संपो, सित, प्रवंदन, उर्जा के स्रोत, ये भी आ की रही बात क्लास की, तो क्लास आपको बहुत जल मिनने वाले हैं, तो अगर लाइव क्लास साइजी है, भी continue हो पाए, तो लाइव की वज़ए आपको मिलेंगी भाई, recorded वीडियो, जिसमें बहतर तरीके से मैं आपको एक एक चीजों को समझाऊंगा, सबसे पहले हम अध्य तरीके से समझाया जाएगा, और physics सबसे पहले हम start करेंगे, तो बहुत जल्दी आपको वीडियो मिलने वाले हैं, आपका इंतिजार अपखत्म हो जाएगा, ठीके, बागी आप लोग कैसे एक बार मुझे comment करके बताइए, ये new syllabus जो है, उसका अगर आपको PDF चाहिए, तो आ महां से आप लोग डाउनलोड कर लिजी, ठीके, चाले, मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में, खुछ रहिए, मस रहिए, पढ़ते रहिए